एक फैमिली होती है जिसमें चार वच्चे और एक मदर होती है इस फैमिली में मर्डर हो जाते है तो इसके बाद सिर्फ ब्रदर और एक सिस्टर बची हुई होती है मर्डर का जो इल्साम होता है, ये भाई पर लग जाता है क्योंकि छोड़े सिस्टर ने बताय होता है, कि मेरे भाई नहीं मर्डर किया है अब ये छोटी बाचीज़ बढ़ी हो चुकी है, तब उसमे पता चलता है, कि शायद उसके ब्रदर ने ये खून किये ही नहीं थे आज की मूवी डाक पेसेस ये बहुती कंपेलिंग मिस्ट्री थिलर है जैसी स्टोरी आगे बढ़ती जाती है बहुत सारी चीज़े अनफोल्ड होती रहती है आपको कभी भी ये मूवी बोर नहीं होने देगी एक बहुती बेस्ट मूवी गौन गल जो भी एक मिस्ट्री थिलर ही थी उसके ही राइटर ने एक मूवी लिखी है तो चलिए शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें दिखता है कि मर्दर लीपी को कह रहे होती है कि तुमसे बहुती प्यार करती हूँ यह हमेशा तुम याद रखना यह एक फ्लैश बैक का सीन था इसके बाद लीपी हमें हॉस्पिटल में दिखाई गई है और इसे पूछा जा रहा होता है कि मर्डर किस ने किया था अब हमें प्रेजेंट दिखाया जाता है और लीपी बड़ी हो चुकी है लीपी हमसे कहे रहे होती है कि मर्डर हो जाने के बाद बहुत सारे लोगों ने मुझे हेल्प की थी बहुत सारे पैसे उसे मिले थे इस पैसों से अगर वो कुछ भी ना करे तो अभी यह रह सकती थी और इसने यह ही किया है अब वो बड़ी हो चुकी है फिर भी उन्हें पैसों पर वो जी रही है अब यह इसके अकाउंटन के पास आ चुकी है यह हमें दिखता है इसका अकाउंटनने से कहता है एक बड़ी प्रॉलम आ चुकी है तुमारे जो सब पैसे थे ये सब अब खतम हो चुके है लीवी को बिलीवने होता लीवी को जो लोग पैसे बहेचते थे अब वो नहीं बहेच रहे अब वो बढ़ी हो चुकी है और लोग इस इंसीडन्ट के बारे में भूल रहे है लीवी ने इस incident पर एक book भी लिखा था उसके भी ज़ादा copies वगरा sell नहीं हुए लीवी यह सुनकर surprised होती है लीवी कहती है कि ऐसा कैसे हो सकता है अब वो क्या करेगी यह उसे पता नहीं है उसका accountant उसे कहता है कि अच्छी बात हो सकती है अब तुम finally अपने life में कुछ कर सकती हो लीवी एक total loser होती है उसे life में क्या करना है कुछ काम करना है या नहीं ये भी पता नहीं होता लीवी जब घर पर आती है तो वहाँ बहुत सारे later पड़े हुए होती है एक later जब वो open करती है तो उसे invitation आया होता है अगर वो उस जगा पर जाए तो उसे बहुत सारे पैसे मिल सकते है जिस आत्मी का ये later होता है उसे फिर वो call करती है ये उसे मिलने के लिए एक laundry कहा बुलाता है लाइल अपने आपको introduce कराता है और कहता है कि मैं मेरे club में तुम्हें invite करना चाता हूँ लाइल एक club चलाता है जिसमें सब जो लोग होते हैं ये सब murder में ही interested होते हैं ये murder solve करने कोशिश करते हैं murder के जो victims होते हैं इसे वो बात करते हैं murder के बारे में सब थेरी जगरा बनाना इन्हें अच्छा लगता है अब इस club में Libby को लाइल बुला रहा होता है Libby को 500 डॉलर्स मिलने वाले होते हैं और वो खेती हैं कि अब मुझे 1000 डॉलर्स चाहिए lie 700 डॉलर्स में उसे मना लेता है उसे ये भी कहता है तुम्हें उस incident के बारे में हमसे बात करने पड़ेगी अब हमें फिर से जब Libby छोड़ी थी वो पास दिखाया जाता है इसमें इनकी मदर इनके लिए breakfast बना रही थी तब ही वहाँ उसका brother आया इस brother का नाम Ben होता है Ben वहाँ से जा रहा था पर मदर ने उसे रोक लिया उसे breakfast खाक कर जाना चाहिए इसलिए उसने उसे रोका होता है Ben ने एक हैट पहने होती है उसकी मदर इसके लिए उसे टोकती है पर वो मानता नहीं उसकी sister फिर उसे join करती है और फिर से उसकी हैट की बात आती है उसकी हैट निकालने के लिए उसे बोला जाता है तब इसने अपने hairs dye कर लिए होते है सबको शौक लगता है कि यह उसके natural hair नहीं है Benjo है यह बहुत ही weird बच्चा है यह सैतान पर believe करता है और अपने diary में कुछ भी weird जीज़े लिखता रहता है इसके बाद हमें present दिखाय जाता है और Libby अब Lyle के club में आ चुकी है यहाँ पर जो लोग होते यह बहुत enthusiastic होते Actually murder कैसे किया गया होगा यह सब वो try करकर देख रहे होते एक role play कर रहे होते Libby को यह सब uncomfortable लगता है पर Lyle कहता है कि तुम उपर चलो उपर जो सब लोग है यह बहुत ही professionals है Lyle ने बहुत सारे लोग को यहाँ लाय होता है private investigator जो अब retire हो चुके है यह सब लोग यहाँ आय होते है यह सब मिलकर अब murders की चानपिन कर रहे होते है Lyle Libby को कहता है कि अब हम एक serial killer को ढूण रहे है तुमारे mother का जब murder हुआ था तो उसी area में हो था हम उसे आप ढूणना ही वाले है यह हम देखते हैं कि बहुत सारा paper work वेगरा होता है Libby को फिर एक आदमी जो murder हुआ था इस सब की details बताना start करता है वो कहता है कि तुमारी भाई पर सब आरोब आ चुका था तुम बहुत ही छोटी थी और तुमारे words पर believe नहीं किया जा सकता था फिर भी तुमारे प्रदर को जेल में डाल दिया गया तुमारा रदा सैतान पर believe करता था तो इसलिए सब लोगों ने यह मान लिया तुमारे father भी पागल है वो भी घर छोड़ कर चले गए थे वो वापस आ सकते थे और तुमारी family को मार सकते थे उन पर किसी ने भी शक ने किया यह आदमी फिर लिभी सी बुच्छता है क्रिसी का जो scandal हुआ था इसके बारे में तुमारे mother ने के से रिया किया था लिभी को किसी भी क्रिसी के बारे में पता नहीं होता यह बहुत ही चोटी थी तो बहुत सारे इससे चीज़े पता नहीं है क्रिसी एक लड़की थी जिसने बेन पर आरोप लगाया था कि उसने उसका रेप किया है उसके साथ सैतान की वार्शिफ वो कर रहा था यह सो जब चीज़े है यह लिबी को अभी तक पता नहीं है यहाँ एक औरत होती है वो कहती है कि तुमने जूर बोला था और अपने भाई की तुमने पूरी जिन्द के बरबात कर दी वो बहुत यक अच्छा अदमी है वो पेंटिंग करता है उसने अब डिग्री भी ले ली है यह इसे लायर बुला रही होती है लिबी फिर चेर जाती है उठती है तुमने उस रात के बारे में कुछ भी पता नहीं है अभी यहाँ से चली जाती है इसके बाद हमें फिर से पास दिखाया जाता है यहाँ हमें बेन दिखता है बेन कोछ ड्रक्स करने वाले बच्चों के पास आकर बेट जाता है बेन अपनी स्कूल में कूल है ऐसा दिखाना चाता है इसी वज़े से इन बच्चों के साथ वो अब हैंग आउट करना चाता है ये बच्चे इसे कूल नहीं समझते और इसे वहाँ से निकल जाने के लिए कहते है इन बच्चों को जब पता जलता है कि बेन सैथान की पुझा करता है तब इसमें इन इंट्रस्टेट हो जाते है ये भी इनके साथ हैंग आउट करना चाता है तो ये स्टोरीज बताना स्टार्ट कर देता है इसके बाद मदर हमें दिखती है और उसके बाद से गात में आता है इसे उसने लोन लिया होता है ये उससे कह रहा होता है हमारे जो क्रॉप्स है ये अच्छे बिक नेर है मदर फार्मिंग ही करती है यह थी है कि पीछले साल अच्छे क्रॉप्स ने आये थे पर इस साल अगर अच्छे क्रॉप्स आ गए तो सब कुछ बदल सकता है याद में कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला बैंक अब हमारी सब की जमीन ले लेनी वाली है अगर उन्हें पैसे नहीं मिले तो माप पुटपात पर आ जाएंगे उसे कुछ भी कर कर पैसे लाने के लिए बोल रहा होता है अब हम फिर से प्रेजेंट देखते है नेक्स दिन लिभी फिर से लाइल से मिलने के लिए आती है वो गहती है क्यों तुम्हें help कर सकती हो जो तुम investigation कर रहे हो इसमें मैं भी तुम्हारा साथ दूँगे पर इसके लिए उसे पैसे लगने वाले होते है लाइल भी ये पैसे देने के लिए मान जाता है इसके बाद लिली उसके ब्रदर से मिलने जेल में आती है ये कहता है कि मैरे बहुत सारे लोगों पर गुसा है पर तुम उसमें नहीं हो लीवी कहती है कि मुझे पता है कि ये तुमने ही किया था बेन कहता है कि मैंने कोट में जो भी कहा वो सब कुछ गलत कह दिया था तब मेरे स्कूल में मुझे कूल बनना था इसलिए मैं यह सब कह रहा था मुझे इसके consequences कुछ समझ में नहीं आ रहे थे लीवी पूछती है कि अगर यह सच है तो तुमने अपिल क्यों नहीं की थी इसका प्रदर कुछ बोल नहीं रहा होता तो एक गुस्से में यहाँ से चली जाती है इसके बाद हमें फिर से past का बेन दिखाय जाता है यह उसकी girlfriend के साथ है यह इस दिन उसे मिलने के लिए आता है तो इसकी girlfriend बहुत ही चीड़ गई होती है इसके girlfriend का राम डियोंडरा होता है डियोंडरा उसे अपने room में लेकर जाती है और दोने intimate हो जाते है इसके बाद उसे पुछती है कि स्कूल में तुमारे बारे में कुछ भी बाते की जा रही है तुम को छोटी लड़कियों को खेत में लेकर गए और तुमने सेतान की फूजा की थी तुमने उन्हें मुलेज्ट भी क्या है ये भी बात की जा रही है बेन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है ये सब अफवाय है यही नेक सिन में हम देखते है कि इन बच्चों की मदर को मिलने उसके सिस्टर आयो हुए होती है इस सिस्टर है ये सिटी में रहती है और अच्छे से कमा वगरा लेती है मदर अब उसे जो भी सब प्रॉलम से इन सब के बारे में कह रही हुती है मदर बेन को लेकर भी बहुत ही परेशान है बेन की जो गर्फरेन है वो प्रिगनन्ट है अब ये दोनों मिल कर यहाँ से भाग जाने वाले है पर इने पैसों की प्रॉलम है डियोंडरा का जो ब्रदर होता है ये बेन से कहता है कि तुम्हारे फादर से तुम पैसे ले सकते हो बेन कहता है कि मेरे फादर तो बहुत ही करीब है डियोंडरा का ब्रदर कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैंने बहुत सारा वीड उनके पास देखा था ये ड्रक्स सेल करते हैं तो पैसे इनके पास हो सकते हैं इसके बाद हम फिर से प्रेजेंट देखते हैं लीवी को लायल समझा रहा होता है कि तुम्हारे ब्रदर ने जो भी टेस्टेमोनी दी वो सब गलत हो सकती है तब ये सेतान वेगरा इसके वार्शिप करने का एक ट्रेंड ही चल रहा था सब बचे इसकी स्टोरी बना रहे थे बेन पर छोटी लड़कियों को मोलिस करने के चार्जेस लगे थे इसमें ही एक का नाम क्रिसी केट्स था अब लीवी को इसके बारे में पता चल चुका है तो क्रिसी केट्स के मदर से क्रिसी केट्स का वो नंबर ले थी है हम फिर से पास्ट में देखते है कि मदर को प्रिंसिपल ने बुलवाय होता है बेन ने जो सब किया है ये उसे बताया जाता है ये रोने लग जाती है अगर सचनुज में ऐसा हुआ होगा तो वो बहुत ही ट्रवल में है बेन कोप लॉयर भी लगेगा और इतने सारे पैसे इसके पास नहीं है ये सच निकालने के लिए क्रिसी की घर पर जाती है वहाँ पर उसके पैरन्स वेकरा भी होते है क्रिसी के भादर बहुत ही चिड़ गए होते है क्रिसी से जब मदर पुछती है तो वो भी सब कुछ बता देती है अब मदर को लगता है कि ओए अच्छी मदर नहीं है उसके घर में सब प्रॉब्लम चलती रहती है इसी वज़े से बेन नहीं किया होगा कभी-कभी उससे लगता है कि उससे सूसाइड कर लेनी चाहिए अगर वे कर लेगी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा उसकी जेस्टर उसके बच्चों का खयाल रख सकती है जेस्टर उसे समझाती है कि ऐसा मत बोलो तुम एक अच्छी मतर हो तुम हमेशे अपने बचों का खयाल रखती हो फिरसे हमें प्रेजन दिखाया जाता है और लीबी क्रिसी से मिलने के लिए आती है क्रिसी से जब लाइल सब कुछ पोछता है तो क्या हुआ था ये सब बता देती है लीबी पहचान जाती कि जुट बोल रही है उस पर हो थोड़ा सा वे बिलिव नहीं करती लाइल को लग रहा होता है कि फैमिली को मारने वाला क्रिसी के फादर ही थे लाइल बिल पे करने के लिए चला जाता है तो क्रिसी से लीबी बात करती है वो कहती है तुम्हारे फादर का मुझे अड्रेज चाहिए क्रिसी इसके लिए 50 डॉर्रस मांगती है लिबी उसे देती है क्रिसी उसे थोड़ा सा टाइम मांगती है क्योंकि अपने फादर से वो बहुत ही जादा टाइम हो चुका है और मिली नहीं है अब हम फिर से पास देखते है तो इन सब बच्चों के जो फादर थे वो घर पर आये थे मदर और फादर की फाइट हो चुकी थी फादर को कुछ पैसे चाहिए थे और मदर उसे दे नहीं रही थी यह फादर इस पर चीड कर ही वहाँ से निकल गया था लीभी अब अपने फादर को ढूड़ना जाती है एक जगा से वो पता लेती है और उसके फादर एकपन फैक्टरी में रहे रहे होते है यह जब यहाँ पोच्चती है तो पहले इसके फादर उसे पहचानते नहीं जब बचपन की मेमरी वो शेर करते है तो फादर को बिली हो जाता है कि उसकी हे डॉटर है लीभी अपने फादर से कहती है कि तुम अब बुढ़े हो चुके हो अगर तुमने यह किया था तो तुम अब सब कुछ बता सकते हो उसके फादर कहते है कि मैंने यह सब कुछ नहीं किया है ये कहे रहे होते हैं कि जब मैंने डियोंडरा के भाई की गाड़ी बाहर देखी तो ये मुझे पता जल गया था कि कुछ ना कुछ तो ट्रबल है यानि कि लीवी के फादर ने रात में वहाँ कुछ देखा था लीवी को इसके बारे में कुछ भी आईडा नहीं होती बैन की गल्फरेंड डियोंडरा उसका भाई इन सब के बारे में उसके फादर उसे कहते हैं लीवी को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं होता लीवी अब यहाँ से चली जाती है पास में डियोंड्रा का ब्रदर बेन और डियोंड्रा ये सब उसके फादर से मिलने के लिए आये हुए है डियोंड्रा के ब्रदर से बेन के फादर ने बहुत सारे पैसे लिये थे और वो उसे वो मांग रहे है ये बेन के लिए है ये भी उन्हें कहा जाता है बेन हमने फादर से मिलता है और कहता है कि अब मैं भी फादर बनने वाला हूँ बेन के फादर कहते है ये क्या तुम शूर हो कि ये तुम्हारा ही बच्चा है बेन थोड़ा सा सस्पीशियस हो जाता है आद में जब ये सब घर आ रहे होते तो डियंडरा और उसका भाई ये दोनों ड्रक्स करने लग जाते है इसके बाद ये तलवार वेकरा निकालते है और जाकर सैतान के लिए सैक्रिफाइज लेना चाते है ये बेन के सामने ही एनिमल्स को मारते है प्रेजन में हम देखते है कि लिभी अपने ब्रदर से मिलने के लिया आती है उसने जो सब प्रोग्रेस की है इन्विस्टिकेशन में वो सब उसे बताती है इसका ब्रदर उससे कहता है कि ब्लीज ये सब मत करो तुमने उस वक जुट बोला था इसी वज़े से मेरी सब लाइब बरबाद हो चुकी है पर फिर भी मैंने तुम्हें माफ कर दिया है तुम ये सब कर रहे हो तुम मुझे ये सही नहीं लग रहा बैन बिलीब नहीं करता कि उसके फादर नहीं सब क्या होगा पिन लिबी से कहता है क्या तुमें अब भी सच मुझ में कुछ भी doubt है कि यह मैंने किया था लिबी कहती कि हाँ मुझे लगता है क्योंकि हमारी family बहुत ही घटिया है मैंने भी लोगों को hurt किया है कभी-कभी मुझे लगता है कि हमारे jeans में ही यह सब चीजे है इसका प्रदर उसे कहते है कि मुझे लगता था कि मैं ही imprisoned हो तुम अपने ही खयाली दुनिया में एक jail में बन चुकी हो यह भी सची होता है लिबी कभी-कभी सत्में से उबर नहीं पाई है फिर से में पास दिखा जाता है और mother अपने बेटियों से पूछ रही होती है क्या बेन ने कभी तुमें कुछ गलत तरीके से टच किया है इसकी सब बेटिया कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था वो बहुत ही weird है उसके room में बहुत ही गलत गलत चीज़े है मदर रात में जाकर सब चीज़े देखने लग जाती है यहाँ बेन की डाइरी में सैतान की related बहुत सारी चीज़े लिखी होती है यह सब वो देखती है क्रीसी को अपने फादर का पता उसे देना था जब यह उससे मिलने के लिए आती है अब वो उसे सच पताती है क्रीसी कहती है कि जब मैं छोटी थी तो बेन मुझे सिखाया करता था मुझे उस पर crush हो कई थी मैंने जब उसे बताया तो उसने ठुकरा दिया तो हमेशा मुझे अच्छी तरीके से पेश आता था कभी भी उसने मेरे साथ कुछ गलत नहीं किया था जब उसने मुझे ना बोल दिया तो मैं उस पर चिट गई थी उन दिन डिवी पर जो दिखाया जाता था कुछ लड़कया मोलेस्ट हो चुकी है तो यही चीजे सब मैंने पुलिस को बता दी थी एक्च्छल में वैसा कुछ भी नहीं हुआ था लिवी को अपने ब्रदर के लिए बहुत बुरा लगता है फिर सहम पास देखते हैं और मदर से मिलने के लिए एक आदमी आया हुआ है यह उसके सब रबल्स दूर कर सकता है यह इसे एक डील कर रही है अब हम फिर से प्रेजन देखते हैं प्रेजन में लिवी और लाइल दोनों डियोंडरा की ब्रदर से मिलने के लिए आते हैं इसे वो डियोंडरा की बारे में पूछ रहे होते हैं यह कहता है कि डीओडरा 25 लिए से मिसिंग है डीओडरा की और एक नेम था इसके बारे में इन दोनों को पता चल जाता है डीओडरा मिसिंग थी क्यूकि उसका सचमुछ नाम जो है यह किसी को पता नहीं है लिभी जब डियोंडरा का नीज नेम सेल्च करती है तो डियोंडरा का पता उसे मिल जाता है फिर से पास्ट हम देखते है कि डियोंडरा प्रेगनन्ट है तो अपने बॉइफ्रेंड यानि कि बेन को कह रही होती है कि हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए बेन के घर पर उसकी कुछ पैसे है यह वो लेकर आ सकता है बेन उस पर शक कर रहा होता है कि क्या सचमच में यह इसका ही बेटा है तो उसे वो मारती है और कहती है मैं सिर्फ तुमसे बैर करती हूँ यह फिर रात में बेन के घर पर जाकर पैसे लेकर आने वाले होते है फिर से ब्रेसें में लीबी अब डियोंڈरा से मिलने के लिए आती हैं डियोंडरा सप्राइस्ट होती है और वो कहती है कि मुझे हमίνशा से लगा था यए तुम कभी न कभी तुम मुझे धून दि लोगी लीवी जब उस incident के बारे में डियोंडरा से पूछती है तो डियोंडरा कहती है कि उस रात मैं अपने घर पर ही थी बेन तुमारे घर पर जाकर सब पैसे लेकर आने वाला था हम भाग जाने वाले थे पर सुबह तक वो घर पर आया ही नहीं सुबह मुझे मर्डरस के बारे में पता चला हम पास देखते हैं और वहाँ पर डियोंडरा और बेन दोनों बेन के घर पर आ चुके है यानि कि बिचले सीन में डियोंडरा जो लीवी से कह रही थी है यह सब कुछ जूट था प्रेजेंट में लीवी डियोंडरा पेगनन थी तो उसे बच्ची भी हो जुकी है इसे भी वो देखती है लीवी के लिए सब कुछ जादा हो जाता है वो डारेक्ली बातरूम में चली जाती है बातरों में उसे देखता है कि उसके मदर का जो निकलेस था ये डियोंडरा के पास है या वो suspicious हो जाती है जब लीवी नीचे आती है तो उसके सर पर डियोंडरा की बेटी वार कर देती है और लीवी यही बेवस हो जाती है पास्ट में हम देखते हैं कि डियोंडरा और बेन तोनों घर पर थे तभी इनकी बड़ी सिस्टर वहाँ चुकी थी ये चिलाने लग गई थी तो डियोंडरा उसका गला दबाने लग गई तभी एक आदमी घर में आया था मदर जिस आदमी से डील कर रही थी ये वही आदमी है वो अंदर आया और मदर को उसने मार दिया बेन आवाज आ रहे थी ये सब देखने के लिए गया तो डियोंडरा ने उसकी सिस्टर को मार दिया जिस आदमी ने मदर को मारा था इसकी छोटी सिस्टर को भी उस नहीं मार दिया यहाँ से लीवी एसकेप हो चुकी थी जब एक killer वहास से चला गया तो बेन को पता चला कि डियोन्रा ने उसकी सिस्टर को मार दिया है अब हमें इसके बारे में किसी को भी बताना नहीं है तुमारी मदर का insurance भी हमें मिलेगा इन पैसों से हम अची life start कर सकते है डियोन्रा बेन को बोली कि तुम जाकर सिफ लीवी को अब मार कराओ लीवी एक जगा पर छुपी हुई थी उसके पास गया और उसे कहा कि यहां से बाहर मत निकलना उसने यहां लीवी को बचाया था अब हमें पता चल चुका है कि बेन प्रीजन में क्यों कुछ भी नहीं बोल रहा था डियोन्रा और उसकी बेटी है यह उसकी family है इसे ओड ट्रबल में नहीं लाना चाता अगर उसने सब को सच बता दिया तो डियोन्रा जिल में चली जाएगी और उसकी बेटी का क्या होगा यह राज वो दफना रहा था डियोन्रा की बेटी ने लीवी के सरबर वार किया था क्योंकि लीवी सब को जब जान सकती है क्रॉस था है लीवी ने ले लिया है यह उसे पदा चल गया था लीवी को अब यह दोनों मिलकर मारने वाली थी तब लीवी यहां से escape करके लीवी को ढूंटे ढूंदे लाइल भी वहा गया लीवी को रात में ढूंदनी पाए अब हम देखते हैं कि लीवी को बारे में सब पुलिस को पदा चल चुका है लाइल लीवी को कहता है कि जो आदमी था जिसने सब लोगों को मार दिया था वो एक serial killer था तुम्हारी मदर ने उसे पैसे दिये थे जो भी लोग करजे में डूपते थे उनके पास जदा था और उने मार देता था वो लोगों को help करा है ऐसा उसे लगता था तुम्हारी मदर ने ही उसे बुलवाय था एक्चुन में प्लान ये था कि सिर्फ मदर मरने वाली है पर ये serial killer ही था तो सब लोगों को मार कर वो हास से चला गया था दूसरी sister का खोन डियोंडरा ने किया है तो police भी अब उसके पीछे पढ़ चुकी है Ben innocent है इस वज़े से अब वो जेल से निकलने वाला है Liby उसे आकर मिलती है Liby कहती है कि हमारे sister को डियोंडरा ने मार दिया था पर फिर भी तुम उसे cover कर रहे थे Ben कहता है कि मैं डियोंडरा से प्यार करता था मेरा बच्चा आने वाला था इसलिए मैंने secret दबा कर रखा था Liby उसे sorry कहती है उसने जोट बोला था कि उसके brother ने यह सब किया है actual में उसने कुछ भी देखा नहीं था Ben पुछता है क्या अब हम फिर से family बन सकते है Liby कहती है तुमारे बारे में कुछ भी नहीं जानती और तुम मेरे बारे में भी कुछ नहीं जानते हम एक दूसरे को जान भी नहीं सकते पर फिर भी तुम मेरे प्रदर हो यह हमेशा family रहने वाले है इन दोनों ने एक दूसरे को माफ कर दिया है Ben कहता है कि जब हम छोटे थे तब सब चीज़े गलत थी ऐसा नहीं है as a family हमरे पास बहुत सारे अच्छे moments थे वो हम कभी भी याद नहीं कर दे उसी यह सब याद है यह जब पहार निकलेगा तो Ben उसे सब कुछ बताने वाला है लिली हमसे कहती है सच-चुछ में ऐसा ही था मदर के मर जाने के बाद सब कुछ निकेटू चीज़े ही मुझे दिख रही थी पर हम एक अच्छी फैमिली थे Ben भी एक अच्छा प्रदर था यह भी मैं भूल चुकी थी लाइफ की अब वो पॉजिटिव साइट देखने वाली है और अच्छे से लाइफ जीने वाली है अब वो धूप में एक नए रास्ते पर जा रही है यह में दिखाया जाता है और यह मूवी यही एंड हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इसी मूवीज लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकन दबाना में मत भूले हम फिर से मिलेंगे और एक नई मूवी के साथ तब तक लिए थैंक यू और आपने आपका खैल रखिये